है आदमी नामा। आज इसका हम भावार्थ देखेंगे। यहाँ पर कवि ने आदमी के हर रूप का वर्णन किया है। अब बात ये आती है कि यहाँ पर कवि यहाँ कौन है, तो कवि हैं नज़ीर अकबराबादी। अकबराबादी नाम है इनका। और दुनिया में कई तरह के आदमी होते हैं, जैसे कुछ लोग धनी होते हैं, कुछ गरीब होते हैं, कुछ बुद्धिमान और कुछ मूर्ख भी होते हैं। यहाँ कई प्रकार के स्वादिष्ट व्यंजन खाने वाले व्यक्ति हैं, तो झूठे और रूखे सूखे टुकड़ों को खाकर पलने वाले आदमी भी यहीं पर मौजूद हैं। हर आदमी अलग होता है और उसका अपना अलग काम होता है। इसी कारणवश उनकी जीवन शैली भी अलग होती है। उनके रहने का तरीका, खान पान सब कुछ अलग होता है। उनकी जिम्मेदारियां भी अलग अलग होती है। जिम्मेदारियां यानी उनके कर्तव्य भी सभी के अलग होते हैं। इसलिए कवि अपनी इस कविता में कहता है कि चाहे राजा हो या प्रजा, सब आदमी ही हैं, चाहे ताकतवर हो या कमज़ोर, सब आदमी ही हैं। फिर वह कहता है कि मस्जिद भी आदमी ने बनाई है या मियाँ। और फिर अलग-अलग रूपों का वर्णन करते हुए उनके कार्यों के बारे में बताता है और कहता है कि मस्जिद का निर्माण किया है वे भी आदमी हैं। जो मंदिर के अंदर नमाज या कुरान पढ़ता है वह भी आदमी है, और जो लोग उस नमाज या कुरान को पढ़ने जाते हैं वे भी आदमी हैं। यहाँ तक कि उनकी चप्पलों को चुराने वाले भी आदमी हैं, एवं उनके ऊपर नज़र रखकर जो लोग पहरा देते हैं वह भी आदमी ही हैं। इस तरह कवि ने यहाँ आदमी के विभिन्न रूपों और कार्यों का वर्णन किया और बताया कि दुनिया में पुण्य करने वाले भी आदमी हैं और पाप करने वाले भी आदमी ही हैं। पुण्य काम यानी अच्छे काम, पाप यानी बुरे काम। और फिर कहता है कि यह आदमी पे जान को वारे है आदमी। कोई आदमी दूसरे आदमी की जान ले लेता है तो कोई आदमी उसकी जान बचाता है। कोई आदमी किसी की बेइज्जती करता है तो कोई उसकी इज्जत बचाने की कोशिश करता है। मदद मांगने के लिए जो पुकार लगाता है वह भी आदमी है, और जो पुकार सुन करके मदद के लिए आता है वह भी आदमी ही है। इस तरह कवि ने हमें यह शिक्षा दी है कि मनुष्यों की प्रकृति अलग-अलग होती है। कोई इंसान भला करके खुश होता है तो कोई इंसान बुरा करके खुश होता है। फिर कहते हैं अशराफ और कमीने से ले शाहता वजीर।
शरीफ भी आदमी है और कमीने भी आदमी हैं। जो शाह बनकर गद्दी पे बैठा है वह भी आदमी है और जो उसका वजीर है वह भी आदमी ही है। वजीर यानी मंत्री। किसी को खुश करने के लिए कुछ भी कर देने वाला भी आदमी है और उससे जो खुश होता है वह भी इंसान ही है। किसी को तकलीफ़ देने वाला भी आदमी है और तकलीफ़ सहने वाला भी आदमी ही है। इस तरह नाजिर अकबराबादी ने इस आदमी नामा से हमें यह शिक्षा बताई है कि संसार में कुछ लोग अच्छे होते हैं, कुछ लोग बुरे होते हैं। जो अच्छे लोग हैं वह अच्छाई करते हैं, बुरे लोग हैं वह बुराई करते हैं, लेकिन वे सभी आदमी के ही अलग अलग रूप हैं।